मत्ती रचित सू समचार ग्यारमा अध्याय जब ईश्यू अपने बारह चेलों को आग्या दे चुका, तो वह उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। योहना ने बंदी ग्रह में मसी के कामों का समचार सुनकर अपने चेलों को उससे यह पूछने भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो हैं। इश्यू ने उत्तर दिया कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वे सब जाकर योहना से कह दो कि अंधे देखते हैं और लंगले चलते फिरते हैं, कोड़ी शुध किये जाते हैं और बहिरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाये जाते हैं और कंगालों को सुसमचार सुनाया जाता है और धन्य है वह जो मेरे कारण ठोकर न खाए। हाँ मैं तुमसे कहता हूँ बरन भश्वश्वत्ता से भी बड़े को। योहना बप्तिस्मा देने वाले की दिनों से अब तक स्वर के राज पर जोर होता रहा है और बलवान उसे छीन लेते हैं। योहना तक सारे भश्वश्वत्ता और व्यवस्ता भश्वश्वश्वानी करते रहे और चाहो तुमानो एलिया जो आने वाला था वे यही है। जिसके सुनने के कान हो वे सुन ले। मैं इस समय के लोगों की उप्मा किस से दूँ। वे उन बालकों के समान हैं जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए बांसली बजाई और तुम ना नाचे। हमने विलाप किया और तुमने च्छाती नहीं पीती क्योंकि यहनना ना खाता आया और ना पीता और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा हैं। मनुष का पुत्र खाता पीता आया और वे कहते हैं कि देखो पेटू और पियकड मनुष्य। महसूल लेने वालों और पाप हाए खुराजीन, हाए बेटसैदा, जो सामर्थ के काम तुम में किये गए, यदि वे सूर और सैदा में किये जाते, तो टाट ओड़कर और रात में बैटकर वे कप के मन फिरा लेते, परंतु मैं तुम से खहता हूँ कि न्याएक के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी, और हे कफर नहूम, क्या तु स्वर्ग तक उंचा किया जाएगा, तु तो अधोलोग तक नीचे जाएगा, जो सामर्थ के काम तुझ में किये गए, यदि सदोम में किये जाते, तो वे आज तक बना रहता, पर मैं तुम से कहता हूँ कि न निवात करता हूँ कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समस्दारों से छिपा रखा, और बालकों पर प्रगट किया है, हाँ हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौपा है, और कोई पुत्र को नहीं जानता केवल पिता, और क जिस पर पुत्र उसे प्रगट करना चाहे, हे शब परिश्रम करने वालों और बोज से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हे विश्राम दूंगा, मेरा जुआ अपने उपर उठालो और मुझ से सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है,